हालो फ्रेंड स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल अल्फावेट कोचिंग सेंटर में देखिए आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं most 20 important question यह जो सिरिंखला है यह सिरिंखला आपका चलता रहेगा हजारों question तक हमारा जो target है 10,000 question लेकर के चलेंगे यानि 10,000 most important question आपके लिए put up करेंगे और उसी question को हम आप put up करेंगे जो कि आपके current क्या करते हैं आपका जो previous year से परिच्छाओं में आया हुगा रहेगा तो चलिए बिना समय गवाए हुए हम चलते हैं अपने पहले question को देखिए पहले question क्या है पहले question में कह रहा है हाल ही में भारत के क्या है color थोड़ा change कर लेते हैं रिड़ कर लेते हैं चलिए हाल ही में भारत की नए राष्टपती कौन बने हैं तो पहला option है रामनात कोविंग second option है प्रडव मुखरजी third option है द्रोपदी मुर्वू फूर्थ option है यम वेंगया नेट्र तो आपका right answer हो जाएगा द्रोपदी मुर्वू तो यह आपका right answer हो जाएगा किसका answer हाल ही में भारत के नए राष्टपती कौन बने है द्रोपदी मुर्वू बने है दिखे global warming यह भी आपका question जो है बहुत important है तो दिखे इसमें क्या आपसे question पूछा जा रहा है global warming और जलवाई परिवर्तन के परभाव को कम करने के लिए भारत ने कौन सी पहल सुरू की है तो पहला आपसन है स्वच भारत मिसन सेकेंड आपसन है राष्टी हरित उर्जा मिसन थाड़ आपसन है उजाला उयोजना फूर्थ आपसन है नमामी गंगे पर्योजना तो आप आपका राइट एंसोर हो जाएगा इसमें से हरित राष्टी हरित उर्जा मिसन नेक्स्ट कोशन दिखी क्या है नेक्स्ट कोशन है आपका भारत के वरतमान वित्त मंत्री कौन है यहां पर चार आपसन दिए गए है निर्मला सीता रमर्ण सेकंड आपसन है अरुड जेटली फोर्थ आपसन है यूज गोयल थर्ड आपसन है राजनाथ सिंग तो यहां पर आपका राइट एंसोर हो जाएगा निर्मला सीता रमर्ण सेक्ट पर चलते हैं नेक्स पोशन है आलही में कौन सी भारतिय फिल्म ने अंतराश्टी पुरसकार जीती है तो यहां पर पहला यह आपका राइट एंसोर हो जाएगा जली कट्टू नेक्स्ट कोश्टिन देखें क्या है नेक्स्ट कोश्टिन ने गंगा नदी को सवच रह करने के लिए सरकार द्वारा कौन से नय कदम उठाए गए है तो राइट एंसोर हो जाएगा आपका स्वच भारत भियान ने राइट एंसोर ने पहला अप्सटन हो जाएगा है स्वच भारत भियान सेकर्ड अप्सटन हो जाएगा नमामी गंगे परियोजना थर्ड अप्सटन हो अम्रित योजना तो राइट अंसर की बात करेंगे तो राइट अंसर हो जाएगा नमामि गंगे पर योजना अगला कोशन है किस भारतिय खिलाडी ने हालही में ओलंपिक खेलों में स्वड़पदक जीता है तो पहला आपसन है पीवी सिंदू और सेकंड आपसन है नीरज चोपडा थर्ड आपसन है साची मलीक चौथा आपसन है मैरी कौंग तो राइट अंसर हो जाएगा नीरज चोप भारत के किस राज ने हालही में नई सिच्छा निती को लागू किया है पहला आपसन है करना टक सेकंड आपसन महराष्ट थर्ड आपसन है उतर प्रदेश चौथा आपसन है गुजरात तो राइट अंसर हो जाएगा करना टक भारत में हालही में किस नई तकनिक का अविश्कार का अनावरण हुआ है तो पहला आपसने डिजिटल इंडिया प्लेटफार्म सेकंड आपसने ई रूपी डिजिटल डिजिटल वाउचर थर्ड आपसने भीम एप फोर्ट आपसने आधार काड तो राइट एंसर हो पहला आपसने डिजिटल वाउचर भारत और चीन के बीच वर्तमान सीमा विवाद की स्थिक क्या है पहला आपसने तनाव कम हो गया सिकंड आपसने तनाव बढ़ गया थर्ड आपसने वार्था चल रही है और था आपसने यूद चुर गया तो राइट एंसर है वार्था चल रही है है हाल ही में भारत के में किस राज ने सबसे अधिक परियावरण संड़ चड़ के लिए पुरसकार चीता फर्ष्ट आपसने केरल सिकंड आपसने तमिल नाडू थर्ड आपसने सिक्किम और आपका फोर्था आपसने हिमाचर प्रदेश तो आपका राज टैंसर ह सिक्किम के राजधानी होती है घंग ठों के भारत का नजया संसद्भावन किस वर्फ्ठ उद्धान हुआ हूगा है यहां पर देख्या न्यया संसद्भावन है आप सभी कुल्पको पता है यह हाल ही में इसका उद्धाटन हुआ है और ये उद्गाटन जो है हुगा तो है और किस वर्थ हुगा है ये आपका 2013 में हुगा है और ये जो संसद है ये पहले वाले संसद से बहुत ही अलग है इसमें तमाम सारी खूबियां है जो कि पहले के समय में नहीं थी जो पहले का संसद था वो अंग्रेज के समय में बना लेकिन आज का संसत जो है वो आजात भारत के तहट बनाऊगा है तो उसमें जो भी आपके राश्टी पच्छी हैं राश्टी मोर हैं राश्टी पच्छी पसू हैं इस प्रकार से जो भी कलाकृतियां बनी हैं उसमें कलाकृतियां आपको देखने को मिली है तो आपका अगला कोशन हो जाएगा हालही में किस देश के साथ भारत ने वैपार समझाओता किया है तो आपका राइट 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 आयोजन हुगा था तो पहला आपसाने दिल्ली सेकर्ण आपसाने मुंबई और थर्ट आपसाने बैंगलोरू चौथा आपसाने जैपोर तो राइट एंसोर हो जाएगा आपका दिल्ली तो यह दिल्ली जो है भारत की राध्धानी है यहां पर देखिए दिल्ली में अधितर अफिस जो भी सरकारी ऑफिसें यहीं पर आपका है हाल ही में भारत में किसी भारत रतन से इस्तमानित किया गया है तो पहला आपसाने सचिंतन दुलकर सेकर्ण आपसाने रतन टाटा थर्ड आपसाने लता मंगेश कर और था आपको ने अटल बिहारी वाजपे तो राइट आपसे जब यहां पर मुख्य नया दीश की बात किया गया है तो यहां पर यह बताएगा है आपका कि जो आपका नदीश का अनुच्छेट जो है किस अनुच्छेट के तयात आता है यह अनुच्छेट 124 के अंतरगत आता है भारत ने किस देश के साथ हाल ही में सैन अभ्यासता योग 2023 आयोजित किया है पहला अपकान है रू सेकंड अपकान है फरांक थर्ड अपसन है अमेरिका फुर्थ असन है जापान तो रायट इंसट रोजित की अधины ह होती है वो यहां इहां के प्रिशीडेंट राश्बती जो है तो राश्पती यहां के हैं बलादिमेर पुतीन है हाल ही में कौन सा राज्य भारती राज्य बेश्ट गवर्न्ड इस्टेट की रूप में चुना गया है तो पहला अपसे नहीं महारा है सिकर्ण अपसे नहीं तो मिलनाडो चौथा तीसरा अपसे गुजरात चौथा आपसे केरल तो राइट अंसर हो प्रण पुर्म भारत में किस राज्य में सब्से बड़ा और सौर बड़ा सौर उर्जा सइयंतर इस्थापित किया गया है तो पहला आपसे नहीं गुजरात थाड़ा अपसे नहीं मध्य प्रदेश पोर्त आपसे नहीं तमिलनाडो तो राइट अंसर हो जाएगा आपका र अबसे नहीं बहारत में किस देश पर सबसे लंबा फुल धौला साधी या फुल इस्तित है तो आपका राइट अंसर रहेगा इसमें से पहला अप्सों जाएगा दूसे ब्रह्म पोत्र तीसरा यमुना चाहता अप्सों नर्मदा तो राइट अंसर जाएगा बंब्र ब्रह अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक आउ सेयर जरूर कीजिएगा मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स पार वाचिन